हेलो फ्रेंड्स, मैं मोनिका। आज हम डिस्कस करेंगे discrete series के बारे में कि discrete series होती क्या है। When data is given along with their frequency is called discrete series. मतलब अगर आपको डाटा फ्रीक्वेंसी के साथ दिया हो तो उसे हम discrete series कहते हैं। जैसे आपको वेरिएबल्स दिए होंगे और वो कितनी बार रिपीट हुआ है वो भी आपको गिवन है, जिसे फ्रीक्वेंसी कहते हैं, तो वो discrete series होती है। लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था कि individual series क्या होती है, लास्ट वीडियो में मैंने आपको ये बताया था। तो बच्चों के माइंड में ये क्वेश्चन अराइज होता है कि individual series और discrete series में डिफरेंस क्या है। Individual series में एक ही कॉलम होता है और discrete series में डबल कॉलम होते हैं, दो कॉलम होते हैं। और individual series में सिंगल सीरीज़ दी होती है सिर्फ एक ही कॉलम के अंदर, बट discrete series में दो कॉलम होते हैं और फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी और वेरिएबल दोनों ही चीज़ें आपको उसमें गिवन होती है, ये दोनों में डिफरेंस होता है। तो let us start the discrete series method. यहाँ पे discrete series में तीन मेथड होते हैं। First direct method, second shortcut method और थर्ड स्टेप डेविएशन मेथड। तो सबसे पहले हम फर्स्ट मेथड direct method के बारे में जानेंगे कि ये होता क्या है, इसमें कितने स्टेप्स हैं और इसके क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करने हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम सबसे पहले डायरेक्ट सीरीज़ को देखते हैं कि ये दी किस तरह से होती है, आपको discrete series में कैसे गिवन होती है। जैसे आपको एक कॉलम ये दिया होगा, अभी अभी मैंने आपको डिफाइन किया था कि दो कॉलम होते हैं, तो फर्स्ट कॉलम एक्स जिसमें वेरिएबल्स होते हैं और सेकेंड कॉलम फ्रीक्वेंसी वाला एफ, ये दो कॉलम होते हैं, इसे discrete series कहते हैं। ठीक है, जैसे मैं अभी आपको एक एग्जांपल लेके दिखाती हूँ कि discrete series का क्वेश्चन कैसे होगा। एक्स में फोर, सिक्स, नाइन, टेन और फिफ्टीन, ये फर्स्ट कॉलम है। और सेकेंड कॉलम जिसमें फ्रीक्वेंसी है कि ये वेरिएबल्स कितनी बार रिपीट हुआ है, फोर रिपीट हुआ है फाइव टाइम्स, सिक्स रिपीट हुआ है टेन टाइम्स, नाइन रिपीट हुआ है टेन टाइम्स और टेन रिपीट हुआ है सेवन टाइम्स और फिफ्टीन रिपीट हुआ है एट टाइम्स। तो ये हमारी discrete series है, इसे बोलते हैं discrete series. क्वेश्चन इस तरह से दिया होगा। अब आप कोई भी तीनों मेथड में से आप अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आप direct method लगाओ, शॉर्टकट लगाओ और स्टेप डेविएशन लगाओ, ये आपकी विश है। क्वेश्चन में बहुत रेयरली ये बताया होता है कि आपको कौन सा मेथड यूज़ करना है, आप कोई भी मेथड यूज़ कर सकते हो। class 10th में मोस्टली कॉन्टिन्यूस सीरीज़, जैसे नेक्स्ट मैं आपको बताऊंगी, वो सीरीज़ ज़्यादा दी होती है, बट discrete series के क्वेश्चंस भी एग्जाम में आ सकते हैं।
ठीक है, तो अब हम इसको देखेंगे कि कैसे इसको सॉल्व करना है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। इसमें हम क्वेश्चंस देखेंगे कि आपको एक क्वेश्चन गिवन है, फर्स्ट कॉलम फोर, सिक्स, नाइन, टेन और फिफ्टीन, यही हम एग्जाम्पल लेते हैं। नेक्स्ट है फ्रीक्वेंसी फाइव, टेन, टेन, सेवन और एट। नाउ थर्ड कॉलम, इसमें हम एफ और एक्स दोनों की मल्टीप्लिकेशन लिखेंगे। ये हमारे क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका है। इससे पहले, इसे सॉल्व करने से पहले मैं कुछ स्टेप्स बताऊंगी जो आप अपने माइंड में रख सकते हो कि हमें क्विक रिव्यू कैसे करना है या नोट्स बना सकते हो जो हमें क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले माइंड में रखने हैं। ठीक है, तो फर्स्ट स्टेप इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, direct method को यूज़ करने के लिए फर्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है कि एक टेबल ड्रॉ करनी है, जैसे मैंने अभी आपको ड्रॉ करके दिखाई है। ठीक है, उसमें तीन कॉलम आपको बनाने हैं। फर्स्ट वाले में एक्स, सेकंड में फ्रीक्वेंसी और थर्ड में Σ f x, मतलब एफ और एक्स का जो मल्टीप्लिकेशन है वो दिखाएंगे। ठीक है फ्रेंड, सेकेंड क्वेश्चन, सेकेंड स्टेप में आपको क्या करना है कि एफ और एक्स की मल्टीप्लिकेशन करनी है सेपरेटली, जैसे मैं आपको करके दिखा रही हूँ। फाइव फोर जा ट्वेंटी, सिक्स टेन जा सिक्सटी, नाइन्टी, सेवेंटी एंड वन ट्वेंटी, ये। ठीक है फ्रेंड, थर्ड स्टेप्स में आपको क्या करना है कि सेकंड कॉलम और थर्ड कॉलम दोनों ही कॉलम्स का सम करेंगे, जिसे Σ f और Σ f x आप लिख सकते हैं। ठीक है, तो इन सब का सम आपको करना है, ये थर्ड स्टेप है, ये आपको अपने माइंड में लिख रखना है थर्ड स्टेप का। तो फ्रीक्वेंसी का सम आएगा इन सबको प्लस करके फोर्टी और एफ एक्स का सम आपका आएगा थ्री सिक्सटी। ठीक है फ्रेंड, फोर्थ स्टेप जो आपको अपने माइंड में ध्यान रखना और सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप है कि आपको फॉर्मूला यूज़ करना है, यूज़ फॉर्मूला। ठीक है, तो हम फॉर्मूला क्या है इसका, आपको मैंने फर्स्ट वीडियो में बताया था कि mean को इस तरह से डिनोट करते हैं। आप चाहो तो सिंपली mean भी यहाँ पे लिख सकते हो। ठीक है, तो फॉर्मूला है Σ f x, f x one भी ऐसे भी लिख सकते हो आप, और नहीं भी लिखोगे सिर्फ एफ एक्स भी चलेगा। ठीक है, इसके कोई मार्क्स नहीं कट होते हैं। और Σ f, Σ f, ठीक है, इसको आप दूसरी तरह से ऐसे भी लिख सकते हो, Σ f x and N भी बता सकते हो। इसका मीनिंग और इसका मीनिंग सेम ही है, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। एन लिखना चाहो या Σ f x, दोनों का मीनिंग सेम है। Σ f लिखोगे तो यहाँ Σ f लिखना है, अगर फॉर्मूले में एन आप लिखोगे तो यहाँ पे एन से डिनोट करना है। ठीक है फ्रेंड, तो अब इसका सम कितना आया था Σ f x का, अभी हमने देखा थ्री सिक्सटी, और एन या Σ f आप जिसे बोलते हैं तो ये है फोर्टी। ठीक है, तो इसको डिवाइड करने के बाद हमारा आ रहा है ज़ीरो से ज़ीरो कट, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये हमारा mean निकल गया है। ठीक है, अब ला नेक्स्ट वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि इसका शॉर्टकट मेथड क्या है। Okay friends, thank you.